rohit sharma का टीम के साथ ना जोड़ना जो कारण रहा वो एक बड़ा विवाद बन गया। दावेदारी कप्तानी को लेकर के rohit sharma ठोक रहे थे कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसे जो क्रिकेट बोर्ड हैं, जो अपने यहाँ टेस्ट मैचेस में अलग कैप्टन रखते हैं, वनडे टी ट्वेंटी के अलग कैप्टन रखते हैं, उस तरीके से भारत में भी क्यों ना कर दिया जाए कि क्या वीरेंद्र सहवाग और धोनी के बीच में जो विवाद लगातार मीडिया रिपोर्ट्स में आ रही थी, जो विवाद रहा पहले, क्या वो rohit sharma और virat kohli के बीच में ही होता हुआ दिख रहा है? मैन इन ब्लू यानी भारतीय क्रिकेट टीम इस समय ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर है, जिसे सबसे कठिन माना जाता है। लेकिन इस बार लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में, खास करके वनडे मैचेस में ऐसा माना जा रहा था कि भारतीय टीम का जो परफॉर्मेंस होगा वो शानदार होगा, भारत इस बार भी धूल चटा देगी ऑस्ट्रेलियाई टीम को। लेकिन हुआ इसके उलट, वनडे सीरीज भारत ने गंवा दिया। कई सारी वजहें जो है वो निकल करके सामने आई कि आखिरकार वो क्या कारण रहे जिसकी वजह से भारत को हार का सामना करना पड़ा। बॉलिंग पर भी बातचीत हुई, बैटिंग पे भी बातचीत हुई, लेकिन जो सबसे बड़ी वजह निकल करके आई वो ये कि rohit sharma की कमी भारतीय टीम को वनडे सीरीज में खली है। तो ये सारी विवाद जो रही वो ये कि rohit sharma आखिरकार ऑस्ट्रेलिया दौरे पर गए क्यों नहीं, rohit sharma को आखिरकार ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर क्यों नहीं ले जाया गया, rohit sharma का टीम के साथ ना जोड़ना जो कारण रहा वो एक बड़ा विवाद बन गया और इसको लोग virat kohli के साथ भी जोड़कर देखने लगे कि उनके कप्तान के साथ कुछ नहीं बन रही है। तो आखिरकार वो क्या कारण रहे कि rohit sharma टीम के साथ नहीं जुड़े, आइए आपको बताते हैं। इस बार का आईपीएल चर्चा में रहा सुपर ओवर की वजह से भी, और एक ही मुकाबले में दो-दो सुपर ओवर, ये क्रिकेट के इतिहास में पहली बार हो रहा था। और ये मैच था मुंबई बनाम पंजाब का, और आपको याद होगा कि इसी मैच में rohit sharma भी चोटिल हो गए थे। उसके बाद भारतीय टीम का सिलेक्शन ऑस्ट्रेलियाई दौरे के लिए होना था, हुआ भी, लेकिन उसमें rohit sharma का चयन नहीं किया गया और कहा यह गया सिलेक्शन कमेटी के द्वारा कि rohit sharma अनफिट हैं। हालाँकि जब सिलेक्शन टीम ने, जब सिलेक्शन कमेटी ने जब टीम का चयन किया, उसमें यह बताया गया कि rohit sharma के फिटनेस को मॉनिटर किया जाएगा, अगर वो फिट हो जाते हैं, अगर वो फिट हो जाते हैं तो उनको टीम में शामिल कर लिया जाएगा और ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर वो चले जाएँगे। लेकिन उसी शाम मुंबई इंडियंस की टीम ने जो है एक ट्रेनिंग करते हुए वीडियो डाल दिया। सोशल मीडिया पर जब वीडियो आया तो बवाल मचना तय था। यह कहा गया कि rohit sharma अगर फिट नहीं है तो फिर ट्रेनिंग कैसे कर रहे हैं, और उसको कहीं ना कहीं पूरे तरीके से rohit sharma ने अपने फिटनेस को लेकर के जो सवाल उठ रहा था उसको तब खत्म कर दिया जब फाइनल में वो उतर गए मैदान पर। उन्होंने शानदार हाफ सेंचुरी भी लगाई और उसके बाद ऐसा माना जा रहा था कि अब तो rohit sharma का जो सिलेक्शन है वो भारतीय टीम में ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए हो जाएगा, फिर भी वो टीम के साथ ट्रेवल नहीं करते पाए गए।
और तब ऐसा लगा कि क्या virat kohli और rohit sharma के बीच में कुछ ऐसी अनबन हुई है जिसकी वजह से virat kohli भारतीय टीम के साथ नहीं जा रहे हैं। और आनन फानन में सिलेक्शन कमेटी ने rohit sharma को वाइस कैप्टन के पद से हटा करके केएल राहुल को वाइस कैप्टन बना दिया। अब यहां पर कई सारे सवाल उठते हैं कि चलिए ठीक है, मान लिया कि rohit sharma जो है वो अनफिट थे, टीम के साथ नहीं जोड़ सकते थे शुरुआती समय में, लेकिन फिर वो फाइनल कैसे वो खेले? मुंबई इंडियंस की तरफ से जब फाइनल उन्होंने खेला, अच्छा परफॉर्म कैसे किया? और फिर यह कहा गया कि rohit sharma जब एनसीए में जाएंगे, कैंप में हिस्सा लेंगे, उसके बाद सर्टिफिकेट मिलेगा और फिर जाएंगे वो ऑस्ट्रेलियन दौरे पे। तो रिद्धिमान साहा के साथ भी फिटनेस का इशू हुआ था, आपको याद होगा हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए फिटनेस की वजह से बाकी के मैचेस हैदराबाद के लिए रिद्धिमान साहा नहीं खेले थे, लेकिन वो तो ऑस्ट्रेलियाई टीम के दौरे पर चले गए। तो फिर बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिरकार वो क्या वजह है कि अनफिट रिद्धिमान साहा टेस्ट सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर भारतीय टीम के साथ जाते हैं, लेकिन rohit sharma वहीं टेस्ट सीरीज खेलने के लिए नहीं पहुंचते हैं और अब तो पहले और दूसरे टेस्ट मैच से ही बाहर हो गए हैं। इसकी कहीं ना कहीं शुरुआत ये सिर्फ आईपीएल या ये फिटनेस इशू नहीं है, इस विवाद की शुरुआत बहुत पहले हो चुकी है। अब हम आपको ले चलते हैं 2019 के क्रिकेट वर्ल्ड कप में, जब पहली बार ऐसा लगा था कि rohit sharma और virat kohli के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि टीम को लेकर के, टीम मैनेजमेंट को लेकर के और टीम में कौन खिलाड़ी कहां खेलेगा इसको लेकर के विवाद हुआ था। आप सबको याद होगा कि वर्ल्ड कप में धोनी का परफॉर्मेंस उतना बेहतर नहीं था, धोनी नंबर 7 पर बैटिंग करते थे। रोहित ने कहा कि अगर मैं कप्तान होता तो धोनी को नंबर 5 बैटिंग कराता। बहुत सारे लोगों ने सहमति जताई कि जी हां, rohit sharma सही कह रहे हैं। और कई बार यह सवाल उठते रहे हैं कि क्या rohit sharma virat kohli से बेहतर कप्तान हैं, और कहीं ना कहीं यह virat kohli को बातें चुभती भी होंगी। लेकिन उस दौरे पर rohit sharma खुल करके यह बात कहने लगे कि धोनी को नंबर 5 पर बैटिंग कराई जाए। वो इस बात के भी खिलाफ में थे कि मोहम्मद शमी, जिन्होंने 4 मैच में 14 विकेट निकाले थे, उनकी जगह पर भुवनेश्वर कुमार को भी खिलाया गया, जबकि भुवनेश्वर का परफॉर्मेंस उतना बेहतर नहीं था वर्ल्ड कप में। और ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि rohit sharma की जो सोच थी वो एक अलग सोच थी, विराट से इतर सोच रखते थे rohit sharma. उसके बाद rohit sharma का अनुष्का शर्मा को इंस्टाग्राम पर अनफॉलो कर देना, फिर विराट को भी अनफॉलो कर देना, और यह दिखाता है कि कहीं ना कहीं आप जिस टीम के कप्तान के अंदर खेल रहे हैं, अगर उसको आप अनफॉलो कर रहे हैं सोशल साइट्स पर, इसका मतलब आपके और उसके बीच में सब कुछ ठीक नहीं हो रहा है। तो ये वजह जो थी, ये शुरुआत थी दरअसल इन सभी विवाद की। और virat kohli और rohit sharma के बीच जो विवाद बताया जा रहा है, जो क्रिकेट प्रेमी सोच रहे हैं कि आखिरकार यही कारण तो नहीं कि rohit sharma virat kohli के बीच में कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, सिर्फ फिटनेस के नाम पर कहीं कोई राजनीति तो नहीं की गई है rohit sharma के साथ में।
क्योंकि दावेदारी कप्तानी को लेकर के rohit sharma ठोक रहे थे और बातें अब ये भी उठने लगी थीं कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसे जो क्रिकेट बोर्ड हैं, जो अपने यहाँ टेस्ट मैचेस में अलग कैप्टन रखते हैं, वनडे टी ट्वेंटी के अलग कैप्टन रखते हैं, उस तरीके से भारत में भी क्यों ना कर दिया जाए कि rohit sharma को भी कप्तानी सौंप दी जाए। और साथ ही साथ यह भी दिखाता हुआ कि क्या वीरेंद्र सहवाग और धोनी के बीच में जो विवाद लगातार मीडिया रिपोर्ट्स में आ रही थी, जो विवाद रहा पहले, क्या वो rohit sharma और virat kohli के बीच में ही होता हुआ दिख रहा है? ये तो आने वाला वक्त बताएगा। उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर आप हमें youtube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबाइए और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप फेसबुक पर हमें देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक और साथ ही साथ फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें।